जय श्री कृष्ण मित्रों, कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप अच्छे होंगे। आपसे अनुरोध है कि आप धार्मिक चैनलों को सब्सक्राइब अवश्य करें, जिससे कि हमारे आने वाली पीढ़ी तथा हमारे जो जनरेशन अभी चल रहे हैं उनको भी धार्मिक जानकारी प्राप्त हो तथा उसमें उनका रुचि बना रहे। आगे चलते हैं। आज की वीडियो हमारी Pitru_Paksha से रिलेटेड ही है, जो मैं आपको बहुत ही कम समय में बहुत ही आपको अचूक उपाय बताती हूँ, जो कि कैसे हमें पता लगे कि पितृदोष है। बहुत ही छोटी सी जानकारी है जो आप सभी अपने हैबिट को पहचान कर ये देख सकते हैं कि आपके अंदर ये पितृदोष है, जिसकी वजह से हमारे घर में झगड़ा लड़ाई होता है। ये उन कारणों का एक निशानी होता है। वो मात्र चार निशानी कौन से है? पहला निशानी, अगर आप बिना मतलब के सिर खुजा रहे हैं तो आपके लिए ये सही नहीं है, ये पितृदोष है। पितृदोष दूसरा, यानी कि आप अगर अपने हाथों के नाखून चबा रहे हैं, काट रहे हैं, चाहे जितना भी खा लिए हो, काट लिए हो, फिर भी उसको मुंह में लगा रहे हैं, तो ये दूसरा निशानी है। तथा तीसरा निशानी ये है कि अगर हम पैर हिलाकर बैठते हैं या कुर्सी पे बैठे बैठे पैर को पैर के ऊपर चढ़ाकर बैठते हैं, जिससे हमारे बड़ों का अनादर होता है। फैमिली में हम बैठते हैं पैर के ऊपर पैर चढ़ाकर, तो सामने हमारे पेरेंट्स भी बैठे रहते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए पैर के ऊपर पैर बैठाना, लेकिन ये पितृदोष होता है, जिससे कि हमारी निगेटिव एनर्जी मजबूत होती है, जिससे पितृदोष हमारा और भी ज़्यादा बढ़ता है। तथा चौथी ये है कि अगर हमें 12 बजे के बाद यानी भूख लगे तो 100% होता है कि पितृ आपके भूखे हैं और आपसे वो खाना मांगते हैं, जिससे आपको 12 बजे के बाद आपको भूख लगती है। ये थी हमारी छोटी सी जानकारी। आप इन हैबिटों को सुधार सकते हैं, जिससे कि आपकी निगेटिव एनर्जी जो भी है, नकारात्मक शक्तियाँ, वो मजबूत ना हो और जो पॉजिटिव शक्ति है वो मजबूत हो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उन तक भी जरूर पहुंचाएं जिनको ये जानकारी नहीं मालूम है, जिससे वो अपनी हैबिट को बदलकर अपनी ऊर्जा शक्ति को और ऊर्जावान बना सकते हैं और पितृ दोष से हमारी खुद की रक्षा हम खुद कर सकते हैं। सभी पितृ आशीर्वाद मुद्रा में ही होते हैं, लेकिन किन्हीं कारणों से वो हमसे संतुष्ट नहीं होते हैं, जिनके वजह से हमें ये दुख भोगना पड़ता है। इन दुखों का कारण ये चार चीज है जो हम अपने हैबिट में लाते हैं, जिसकी वजह से वो प्रबल हो जाते हैं। राधे राधे।